यूपी और Uttarakhand की खबरों के लिए ABP Ganga को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट रूप से सभी प्रदेश के सरकारों को यह निर्देश दिया था कि किसानों की पराली को खरीद कर कहीं न कहीं उसे पूरी तरह समाप्त किया जाए, जलाने की नौबत न आए, उनको मुआवजा दिया जाए। सरकार ने अपना कर्म नहीं किया, किसी भी किसान से पराली लेने की व्यवस्था नहीं की, उसे डंप करने की व्यवस्था नहीं की, उनका मुआवजा नहीं दिया, अपितु सरकार ने उनके खिलाफ मुकदमा लिखकर जेल भेजने का काम किया। सहारनपुर में अब तक 16 पराली के किसानों पर मुकदमा लिखना और अन्य तमाम लोगों के ऊपर जिस तरह रोज मुकदमों का अंबार लग रहा है, सरकार अपनी नाकामी को छुपाने के लिए किसानों को जेल भेज रही है। और सबसे बड़ा दुखद विषय तो यह है कि आज बागपत में कई दिनों से आंदोलन कर रहे किसान को आज आज उस उसकी मौत हो गई है। धान क्रय केंद्रों पर धान नहीं खरीद हो रहा था। इसके जिम्मेदार कौन है? सरकार और खासकर प्रचार मंत्री, पीआर के मुख्यमंत्री yogi adityanath, जो अपना प्रदेश छोड़कर दूसरे प्रदेशों में जाकर भाषण दे रहे हैं, लोकतंत्र की दुहाई दे रहे हैं। कृपया मुख्यमंत्री yogi adityanath ये बताएँगे कि उस किसान का क्या दोष था जो आज बागपत में काल के गाल में समा गया, धरना प्रदर्शन करते मर गया। कौन है इसका जिम्मेदार? Uttar Pradesh जानना चाहता है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट रूप से सभी प्रदेश के सरकारों को यह निर्देश दिया था कि किसानों की पराली को खरीद कर कहीं न कहीं उसे पूरी तरह समाप्त किया जाए, जलाने की नौबत न आए, उनको मुआवजा दिया जाए। सरकार ने अपना कर्म नहीं किया, किसी भी किसान से पराली लेने की व्यवस्था नहीं की, उसे डंप करने की व्यवस्था नहीं की, उनका मुआवजा नहीं दिया, अपितु सरकार ने उनके खिलाफ मुकदमा लिखकर जेल भेजने का काम किया। सहारनपुर में अब तक 16 पराली के किसानों पर मुकदमा लिखना और अन्य तमाम लोगों के ऊपर जिस तरह रोज मुकदमों का अंबार लग रहा है, सरकार अपनी नाकामी को छुपाने के लिए किसानों को जेल भेज रही है। और सबसे बड़ा दुखद विषय तो यह है कि आज बागपत में कई दिनों से आंदोलन कर रहे किसान को आज आज उस उसकी मौत हो गई है। धान क्रय केंद्रों पर धान नहीं खरीद हो रहा था। इसके जिम्मेदार कौन है? सरकार और खासकर प्रचार मंत्री, पीआर के मुख्यमंत्री yogi adityanath, जो अपना प्रदेश छोड़कर दूसरे प्रदेशों में जाकर भाषण दे रहे हैं, लोकतंत्र की दुहाई दे रहे हैं। कृपया मुख्यमंत्री yogi adityanath ये बताएँगे कि उस किसान का क्या दोष था जो आज बागपत में काल के गाल में समा गया, धरना प्रदर्शन करते मर गया। कौन है इसका जिम्मेदार? Uttar Pradesh जानना चाहता है।